नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। मंजिल को भुलाकर जिया तो क्या जिया। खैर ये चीज काफी वायरल हुई थी किसी जमाने में। फिलहाल इस सेशन में और कुछ है, पर मंजिल का जिक्र स्टार्टिंग में ही कर दिया है ताकि आप थोड़ा देर सब्र कर सके और रुक सके। हम एक बेहतरीन अनाउंसमेंट करने वाले हैं आपके मंजिल के लिए। नहीं नहीं, हम आपका भविष्य तो नहीं देख रहे हैं, पर हाँ, अगर आप UPSC जर्नी के साथ जुड़ना चाहते हैं तो हम आपके भविष्य में कुछ योगदान जरूर देना चाहेंगे। मंजिल कुछ आने वाला है, कुछ देर का इंतजार, और हम आपको बताते हैं क्या है। फिलहाल हम आपको एक टॉपिक पर लेकर चलते हैं जो करंट अफेयर्स में आ रखा है। Bombay high court या mumbai high court बोला जाए, दो हमारे पास जस्टिस हैं, रेवती मोहिते देरे और जस्टिस मंजूषा देशपांडे जी ने। इन दोनों ने एक जजमेंट दिया, जजमेंट दिया enforcement directorate को और बोला कि देखो, right to sleep एक बेसिक ह्यूमन रिक्वायरमेंट है, right to sleep एक बेसिक fundamental right है, इसको आप भंग नहीं कर सकते। बात यूं थी कि आर्टिकल 226 का यूज किया गया था। यूज करने वाली जो पिटिशनर है, जिन्होंने रिट की थी, उनका नाम है, 64 साल के वो हैं, गांधीधाम में रहने वाले राम कोटुमल इसरानी। इन्होंने एक पिटिशन दायर की आर्टिकल 226 के तहत। अब आपको याद होगा 226 के तहत रिट पिटिशंस होती हैं high court की। आपको नीचे कमेंट करके पहले तो ये बताना है कि सुप्रीम कोर्ट की रिट पिटिशन कौन से आर्टिकल में आती है, आप वो बताएंगे। जब 226 में ये रिट पहुंची तो इन्होंने सुना और कहा देखिए ऐसा है, आप ED ने क्या किया था, इनको जो ये नाम है 64 साल के जो वृद्ध हैं, इनको रात 12 बजे से लेकर रात के 3:30 बजे तक इंटरोगेशन करते रहे और इनका अरेस्ट का टाइम भी कुछ इधर उधर दिखाने का इनके ऊपर इल्जाम लगा। Enforcement directorate के ऊपर इल्जाम लगाया गया कि इन्होंने मेरे साथ ठीक नहीं किया, मेरी नींद खराब कर दी, मेरा चैन खराब कर दिया, मेरी मोबाइल मेरा छीन लिया, मेरी प्राइवेसी भंग कर दी। रात के समय आप ऐसा कर सकते हैं या नहीं, समझिएगा। High court ने बोला कि देखो ऐसा है, आप चूंकि एक इंक्वायरी आपके खिलाफ करनी थी तो इन्होंने पकड़ा है और इन्होंने आपको स्पेशल कोर्ट के सामने 24 घंटे में ही यहाँ पे प्रस्तुत कर दिया, पेश कर दिया है। इसीलिए मैं इस लीगल, इस, इस पूरे अरेस्ट को मैं इलीगल तो नहीं ठहराएंगे हम लोग, पर हाँ हम ED को सख्त सर्कुलर देने की बात कहेंगे। ED को इन्होंने क्रिटिसाइज करते हुए कहा कि आप एक सर्कुलर जारी करिए, timings for recording of the statements. अब रात में आप 12 बजे मुंह उठा के कहीं भी पहुंच जा रहे हैं, 3:30 बजे तक इंट्रोगेशन कर रहे हैं, ये चीज ठीक नहीं है, क्योंकि right to sleep is a basic human right. इसी का हवाला देते हुए इन्होंने कहा था कि आपका हम मैं अरेस्ट जो है वो इलीगल तो नहीं कर सकते क्योंकि 24 घंटे में आपको मौजूद यहां कर दिया गया कोर्ट में, स्पेशल कोर्ट में, पर हाँ इनको एक मैं हिदायत देते हम लोग कि आप एक सर्कुलर जारी करिए। अब आइए समझते दूसरी चीज।
दो फर्क है, अगर कोई ऑलरेडी अक्यूज्ड है और कोई सिर्फ एक इंक्वायरी चल रही है, एक अक्यूज्ड है और एक है ऑफेंडर, इसी ने ऑफेंस किया है। अक्यूज के खिलाफ अगर आप इंक्वायरी कर रहे हैं, और यहाँ पे जो इंक्वायरी हो रही थी वो prevention of money laundering act के सेक्शन 50 के तहत हो रही थी। सेक्शन 50 के तहत अगर देखा जाए तो आप आराम से बाद में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं स्टेटमेंट। अभी तक तो वो अक्यूज्ड एक तरह से बस एक अक्यूज्ड है, कोई गुनाह तो उसमें साबित नहीं हो गया। हाँ, अगर सीआरपीसी की बात है और सीआरपीसी में दिख रहा है कि कोई अपराधी ही है, कंफर्मेशन है अपराधी है, तो आप ये काम कर सकते थे, तो आप अरेस्ट भी कर सकते हैं। पर अगर आपको सिर्फ एक स्टेटमेंट लेना था तो आप कल भी ले सकते थे। और ऐसा नहीं कि पहली बार स्टेटमेंट लिया गया। इस रिपोर्ट के हिसाब से petitioner had previously cooperated with investigations, पहले भी इन्वेस्टिगेशन में किया गया था। अब आपके सामने एक सवाल है, देखते हैं आप कैसे जवाब देंगे नीचे कमेंट करके। आपको क्या लगता है, क्या रात में पुलिस किसी को अरेस्ट कर सकती है या नहीं कर सकती? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारा जवाब है इसमें कि जी हाँ, रात में भी पुलिस अरेस्ट कर सकती है, पर उसके लिए सरकमस्टांसेस होने चाहिए। अगर सिर्फ स्टेटमेंट लेने के लिए वो आपके दरवाजे पे खड़ी है तो आपका पूरा है वहां पे कि आप उसको अलाउ अंदर नहीं करेंगे रात में। पर अगर वारंट के साथ है और कोई आ रहा है तो आपको अलाउ करना पड़ेगा। अगर अरेस्ट की बात आएगी तो कोई वेट नहीं करेगा, अरेस्ट रात में भी किया जा सकता है। आप भी नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या लगता है, क्या अरेस्ट रात में किया जा सकता है। हमने अपनी बात बता दी आपको। अब समझना यह भी है कि article 21 का सबसे बड़ा दायरा है। article 21 में सब कुछ लगभग निहित है। Right to education, right to sleep, right to divorce, right to marriage, right to beautiful environment. Right to sleep में याद आ रहा है एक केस 2011 और 12 का। 2011-12 के केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि sleep was a necessity and it is not a luxury. ये जो सोना है ये एक नेसेसिटी है, लग्जरी नहीं है। और केस हुआ था 2011-12 का, रामलीला मैदान इंसिडेंट हुआ था जहां रामदेव बाबा इन्वॉल्व थे और उनके खिलाफ ही चीजें हो रही थी और वहां पे रात में सब सोए हुए थे, तब पुलिस पहुंचती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको बोला कि अरे आप ऐसा नहीं कर सकते हो, right to sleep. उस समय सब टॉयल करके थक हार के सोते हैं, वो आधे स्टेट में होते हैं जिनका जहां पे उनका कॉन्शियसनेस नहीं होता है, आप कैसे उन पर ऐसा लाठीचार्ज कर सकते थे। खैर, right to sleep को fundamental right ठहराया गया। इतना ही नहीं, हमारे पास एक और जजमेंट है, Syed Maqsood Ali versus state of Madhya Pradesh भी है हमारे पास, जिसमें हाईकोर्ट मध्य प्रदेश के कहा कि भाई देखिए हर किसी को article 21 के तहत बिल्कुल स्लीप पीसफुली एट नाइट का अधिकार मिलता है, तो आप उनको सोने दें, आप उनको डिस्टर्ब ना करें। और इतना भारत की बात नहीं है, 2001 में European court of human rights ने भी रूल किया था that it was the residents right to have a good night sleep, and it was hearing a case by United Kingdom anti-noise group against some people, some rioters या some चीज जो overnight flights at Heathrow airport होती थी, तो बोला सर रात में भी नहीं सोने दे रहे हैं। तो हमारा देश में ही नहीं बाहर भी देखा जाए तो right to sleep को एक बहुत बेसिक रिक्वायरमेंट माना गया है।
खैर, आप नीचे कमेंट करके एक चीज जरूर बताइएगा, आपको क्या लगता है right to breathe clean air, क्या ये भी एक fundamental right है? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और रुके रहिए। क्या आपने एक गाना सुना है कि अभी तो ये मंजिल, अभी तो ये पहली मंजिल है, तुम तो अभी से घबरा गए। देखिए, आपके UPSC के प्रिपरेशन के दौरान मंजिलें बहुत आएंगी। पहली मंजिल आपका पीटी का पड़ाव, उसके बाद मेंस का पड़ाव, उसके बाद इंटरव्यू का पड़ाव। जब आप ये तीनों मंजिल पार कर लेंगे तब आपको आएगा असली मजा। तो अभी तो ये पहली मंजिल है और हम मंजिल मंजिल इतना क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वाकई में मंजिल कुछ होने वाला है। मंजिल 2024, जी हाँ, हम लेकर आ रहे हैं आपके सामने मंजिल 2024 अप्रैल 28, 28 अप्रैल को 1 से 2:30 बजे के बीच में आपको इसी चैनल पर लाइव रहना है और देखना है कि हम लोग कैसे हमारे जो टॉपर्स हैं, और टॉपर्स की संख्या ठीक-ठाक हमारे पास है, 320 टॉपर है जो हमारे से कहीं ना कहीं जुड़े रहे हैं। We want those toppers to be there और वो आपको बताएंगे अपना गुरु मंत्र, और उस मंत्र को आप और हम दोनों लेकर चलेंगे। आपको लाइव होना इसी चैनल पे UPSC अनस्टॉपेबल पे 1 से 2:30 बजे के बीच में अप्रैल 28 में, और आपके लिए जो लाइव होगा तुरंत इंस्टेंट भी कुछ आपको मिलेगा। और इंस्टेंट क्या मिलेगा? अभी देखिए, आपने पिछला ऑफर आया था, क्या जबरदस्त लोगों ने अपनी रुचि दिखाई, 29,999 में लोगों ने कोर्स लिया है। वैसा ही बड़ा रिवील होने वाला है आपके लिए सिर्फ। तो आपको बस लाइव रहना है 1 से 2:30 के बीच में। स्टेज एक होगा, उस मंच पे एजुकेटर्स, टॉपर्स, बहुत लोग, तमाम लोग होंगे, पर एस्पिरेशंस की जो वहां पे गर्मी होगी वो हमें दूर दूर तक पहुंचानी है। And I want you to be live that day. बहुत धन्यवाद इसको सुनने के लिए, और जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। तो डेट सेव कर लीजिए, ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल 1 से 2:30 बजे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सुनने के लिए, और जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर दीजिएगा। जय हिंद।